Hello friends, welcome to my YouTube channel JK online tips. आज के इस वीडियो में हम मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार, इससे जुड़ा हुआ क्लास टेन के फिजिक्स से सेवेंटी एमसीक्यू क्वेश्चंस लेके आए फ्रेंड। तो उम्मीद करता हूँ कि आप इसे वॉच करेंगे और आपके एग्ज़ाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं ये मानव नेत्र। मानव नेत्र में देखिए कई पार्ट्स होते हैं, है ना, कई पार्ट्स होते हैं। कुछ पार्ट्स के चर्चा हम आगे करेंगे। तो चलिए क्वेश्चन की ओर देखते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारे पास, वायुमंडल में वायुमंडल में प्रकाश का कौन सा रंग अधिक प्रकीर्णन करता है? ठीक है, तो इसमें होगा वायुमंडल में प्रकाश का कौन सा रंग अधिक प्रकीर्णन करता है। तो अधिक प्रकीर्णन कौन सा कर, रंग करता है? तो करेक्ट आंसर होगा नीला। ठीक है, देखिए दूसरा क्वेश्चन है, निकट दृष्टि दोष को निम्नलिखित में से किस लेंस के द्वारा हटाया जा सकता है? तो सबसे पहले हम देख लेते हैं निकट दृष्टि दोष कैसा दोष होता है, इसको थोड़ा देखते हैं। देखिए निकट दृष्टि दोष, इसमें स्पष्ट रूप से हम ये फिगर के माध्यम से बताते हैं। देखिए निकट दृष्टि दोष ये सामान्य नेत्र है, जनरल है। नेत्र दोषयुक्त, निकट दृष्टि दोषयुक्त नेत्र का दूर बिंदु यहाँ पे नज़र आ रहा है, ये दूर बिंदु है और निकट दृष्टि दोषयुक्त नेत्र है। देखिए दूर बिंदु यहाँ पे होना चाहिए और होता क्या है, प्रतिबिंब को यहाँ बनना चाहिए, अब बनता कहाँ है, थोड़ा आगे आके बन जाता है ना। इस दोष को, इस दोष को सही करने के लिए फ्रेंड, इस दोष को सही करने के लिए निकट दृष्टि ये अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। कौन सा लेंस का प्रयोग किया जाता है? अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो आइए देखते हैं। और उत्तल लेंस का, उत्तल लेंस का उपयोग होता है कब? जब दीर्घ दृष्टि दोष होता है। नेत्र का दीर्घ दृष्टि दोष मतलब हो गया कि दूर की वस्तु को स्पष्ट देख सकते हैं जबकि नज़दीक की वस्तु को स्पष्ट नहीं देख सकते हैं, वैसे दोष को दीर्घ दृष्टि दोष कहते हैं। और निकट दृष्टि दोष में क्या है, निकट की वस्तु को साफ-साफ देख सकते हैं जबकि दूर, दूर की वस्तु को साफ-साफ नहीं देख सकते हैं, उसको हम निकट दृष्टि दोष बोलते हैं। इसे अवतल लेंस से सुधारा जा सकता है और इसे उत्तल लेंस से सुधारा जा सकता है। ठीक है, तो आइए क्वेश्चन की ओर देखते हैं।
क्वेश्चन में है कि निकट दृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष को निम्नलिखित में से किस लेंस के द्वारा हटाया जा सकता है? तो किससे हम निकट दृष्टि दोष से हटा सकते हैं? आ, तो इसका करेक्ट आंसर होगा निकट दृष्टि दोष में अवतल लेंस, है ना, अवतल लेंस। चलिए, निम्नलिखित में कौन नेत्र का रंगीन भाग होता है? रंगीन भाग कौन होता है ये देखना है। तो रंगीन भाग नेत्र का कौन होता है? इसका करेक्ट आंसर होगा परितारिका। परितारिका जो होता है वो नेत्र का रंगीन भाग होता है। और किस रंग का विचलन न्यूनतम होता है? मतलब बहुत कम, ठीक है, तो सबसे कम विचलन लाल रंग का होता है। इसमें भी थोड़ा सा समय दे दीजिए, इसमें देखना है। देखिए ये हमारा स्पेक्ट्रम है, ये हमारा स्पेक्ट्रम है और इससे श्वेत प्रकाश की किरण इस पर पड़ती है, जिसके बाद ये सात रंग में विभाजित हो जाता है। इस जब आउटपुट होता है तो ये प्रिज्म, कांच का जो प्रिज्म है आउटपुट देता है श्वेत प्रकाश का, तो वो सात रंगों में बांट देता है। इसमें से हम शॉर्ट में इसको लिख सकते हैं V I B G Y O R, ठीक है। V for violet, I for indigo, B for blue, G for green, Y for yellow और ओ फॉर ऑरेंज और आर फॉर रेड। ये हमारा सात सेवन कलर्स है, ठीक है, सेवन कलर्स है जो श्वेत प्रकाश पड़ती है जब प्रिज्म पर, तब ये सात रंगों में विभाजित कर देती है, बांट देती है आउटपुट में, जिसको हम लोग ये स्पेक्ट्रम द्वारा देख सकते हैं, है ना। अब देखिए, अब क्वेश्चन पर आ जाते हैं फ्रेंड। देखिए इसमें है किस रंग का विचलन सबसे न्यूनतम होता है, तो किसका न्यूनतम होता है सबसे विचलन? लाल रंग का, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। तरंगदैर्ध्य को सामान्यतः व्यक्त किया जाता है, तरंगदैर्ध्य को किसमें व्यक्त किया जाता है? ये होगा आंसर इसका एंगस्ट्रॉम में, ठीक है। तो एक एंगस्ट्रॉम का मतलब होता है, ये एंगस्ट्रॉम सबसे यानी कि सबसे छोटी दूरी को मापने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जो लंबाई की एक इकाई होता है एंगस्ट्रॉम, ठीक है। एंगस्ट्रॉम, एक एंगस्ट्रॉम बराबर होता है ten to the power, ten to the power minus ten metre, ठीक है। बहुत नगन, बहुत छोटा कण होता है ये, इसलिए तरंगदैर्ध्य को किसमें मापा जाता है? एंगस्ट्रॉम में। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश की किस घटना के कारण, प्रकाश की किस घटना के कारण हमें वास्तविक सूर्योदय के से लगभग दो मिनट पूर्व दिखाई देता है? तो प्रकाश का प्रकीर्णन होगा, है ना, इसका हो जाएगा ये वायुमंडलीय अपवर्तन। अच्छा, प्रकाश की किस घटना कारण सूर्य हमें वास्तविक सूर्योदय से पहले दो मिनट पहले दिखाई देता है? वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण। चलिए अगला क्वेश्चन है, आवर्धन का एसआई मात्रक क्या है? तो आवर्धन का एसआई मात्रक क्या होता है? डाइऑप्टर होता है, डाइऑप्टर होता है ना, लेकिन इसमें नहीं है ऑप्शन में, मीटर है, वन बाय मीटर है, वन बाय मीटर स्क्वायर है, इनमें कोई नहीं, तो इसका आंसर इसमें है ही नहीं, इसलिए इसमें से कोई नहीं इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। समान दृष्टि के, समान दृष्टि के वयस्क के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी होती है। स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितना होती है? तो देखिए इसके लिए 25 सेंटीमीटर होता है, ठीक है। स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर होती है। अब देखिए नेत्र में प्रवेश करने वाले, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन है, नेत्र में प्रवेश करने वाली प्रकाश किरणों का अधिकांश अपवर्तन होता है। कहाँ पे अपवर्तन होता है अधिकांश? तो इसका करेक्ट आंसर होगा नेत्रोद अंतर्पृष्ठ पर या कॉर्निया के बाहरी पृष्ठ पर, अभिनेत्र के अंतर्पृष्ठ पर, या इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर होगा कॉर्निया के बाहरी पृष्ठ पर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। सामान्य नेत्र के लिए दूर बिंदु क्या होता है? तो दूर बिंदु होता है, निकट बिंदु होता है 25 सेंटीमीटर और दूर बिंदु होता है कहाँ? अनंत, ठीक है, इन्फिनिटिव। इसका करेक्ट आंसर होगा अनंत पर, ऑप्शन नंबर डी। अब है दीर्घ दृष्टि दोष के निवारण के लिए, दृष्टि दृष्टि दोष के निवारण के लिए उपयोग किया जाता है कौन सा लेंस? देखिए अब है क्वेश्चन, गोलीय दीर्घ दृष्टि के निवारण के लिए उपयोग किया जाता है। तो दीर्घ दृष्टि के निवारण के लिए उपयोग किया जाता है कौन सा लेंस? उत्तल लेंस, ठीक है, उत्तल लेंस दीर्घ दृष्टि दोष के लिए है। उसके बाद है किस वर्ण का तरंग दैर्ध्य सबसे बड़ा है? तो लाल रंग। किस तरंग दैर्ध्य का, किस रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे बड़ा है? तो लाल रंग, ठीक है, ट्वेल्व नंबर। उसके बाद है, हम्म, उसके बाद है, किसी अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा प्रतीत होता है? देखिए आकाश हम लोगों को ब्लू नज़र आता है, लेकिन यही अगर अंतरिक्ष यात्री देखेगा तो कैसा नज़र आएगा? काला। अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा नज़र आता है? काला, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है टिंडल प्रभाव, ठीक है, टिंडल प्रभाव, टिंडल प्रभाव प्रकाश की कौन सी घटना को प्रदर्शित करता है? टिंडल प्रभाव प्रकाश की कौन सी घटना को प्रदर्शित करता है? तो देखिए टिंडल प्रभाव ये होगा प्रकाश का परावर्तन, या ऑप्शन दिया हुआ है प्रकाश का अपवर्तन या प्रकाश का विक्षेपण, और चौथा ऑप्शन है प्रकाश का प्रकीर्णन। तो इसका करेक्ट आंसर होगा प्रकाश का प्रकीर्णन। टिंडल प्रभाव की घटना जो होती है वो प्रकाश की प्रकीर्णन के आधार पर होती है, ठीक है। नेत्र में प्रवेश करने वाली प्रकाश किरणों का अधिकांश अपवर्तन कहाँ होता है? नेत्र में प्रवेश करने वाली प्रकाश किरण, ठीक, प्रकाश किरण जो प्रवेश करती है सबसे अधिकांश अपवर्तन कहाँ पे होता है? इसका तो करेक्ट आंसर ऑप्शन दिया हुआ है मेरे पास, अभिनेत्र लेंस पर या कॉर्निया के बाहरी पृष्ठ पर, नेत्रों में दृष्टिपटल पर। तो करेक्ट आंसर होगा कॉर्निया के बाहरी पृष्ठ पर, ठीक है। अब है किस लेंस का उपयोग कर दीर्घ दृष्टि दोष को संशोधित किया जा सकता है? किस लेंस का उपयोग कर दीर्घ दृष्टि दोष को संशोधित किया जा सकता है? तो देखिए किसको हम संशोधित कर सकते हैं, आ, कैसे दीर्घ दृष्टि दोष को? तो दीर्घ दृष्टि दोष में अवतल लेंस लगा के, है ना, अवतल ये दीर्घ दृष्टि दोष है ना, दीर्घ दृष्टि दोष में उत्तल लेंस, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। जब सूर्य का प्रकाश वायुमंडल से गुजरता है, जब सूर्य का प्रकाश वायुमंडल से गुजरता है तो वायु के सूक्ष्म कण किस रंग के प्रकाश को अधिक प्रबलता से प्रकीर्णन करते हैं? जब सूर्य का प्रकाश वायुमंडल से गुजरता है तो वायु के सूक्ष्म कण किस रंग के प्रकाश को अधिक प्रबलता से प्रकीर्णन करता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा नीला। कौन सा कलर होगा? नीला, ठीक है। पुतली के साइज को कौन नियंत्रित करता है? पुतली के साइज को कौन सा नियंत्रित करता है? पक्षाम्बिक या परितालिका या नेत्र लेंस या रेटिना। तो करेक्ट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर डी, रेटिना। अब है किस दृष्टि दोष को अवतल और उत्तल दोनों लेंसों से बने द्विफोकसी लेंस द्वारा संशोधित किया जा सकता है? तो देखिए ये जरा दूरदृष्टता, देखिए दूर ये जो दृष्टि दोष होते हैं फ्रेंड, तो दृष्टि दोष होता है ये तीन प्रकार के। पहला है क्या? मायोपिया, ठीक है, मायो, मायोपिया, मायोपिया होता है। दूसरा होता है जिसको नियर साइट साइटेडनेस बोलते हैं। उसके बाद हाइपरमेट्रोपिया, ये क्या होता है? हाइपर मेट्रोपिया, ठीक है। और तीसरा जो होता है, तीसरा जो होता है वो होता है जरा दूरदर्शिता, मतलब प्रेस बायोपिया, ठीक है, प्रेस बायोपिया। ये तीन प्रकार के दोष होते हैं। तो देखिए ये जो जरा दूरदर्शिता है इसमें दोनों दोष होता है, निकट दृष्टि दोष और दीर्घ दृष्टि दोष, जिसके कारण हम इसका उपयोग करते हैं द्विफोकसी लेंस के द्वारा, ठीक है। अब है अगला क्वेश्चन ट्वेंटी ट्वेंटी नंबर का, एक साधारण प्रिज्म कितने सतहों से घिरा होता है? तो एक साधारण प्रिज्म पाँच सतहों से घिरा होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी सी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, नेत्र नेत्र की फोकस दूरी कम हो जाने से कौन सा दृष्टि दोष होता है? तो फोकस दूरी जब कम हो जाएगी तो देखिए फोकस दूरी कम होने के कारण निकट दृष्टि दोष होता है। देख लेते हैं इसको, देखिए इसमें देखिए नेत्र लेंस की यहाँ पे है, देखिए निकट दृष्टि दोष युक्त नेत्र का दूर बिंदु है, तो इसमें देखिए ये कह रहा नेत्र लेंस की फोकस दूरी कम हो जाती है, यहाँ पे होना चाहिए फोकस दूरी। देखिए ये नॉर्मल आँख का है, लेकिन ये आ, क्या है, दोषयुक्त आँख के लिए है। तो दोषयुक्त आँख के लिए फोकस दूरी कहाँ चला गया, यहाँ पे चला आया है ना। इसी को पूरा करने के लिए कौन सा लेंस लगाते हैं हम, अवतल लेंस लगाते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, तो इसका आंसर होगा नेत्र लेंस की फोकस दूरी कम हो जाने से कौन सा दृष्टि दोष होता है, तो निकट दृष्टि दोष, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। आँख व्यवहार करता है किसकी तरह, तो अवतल लेंस, उत्तल लेंस या समतल दर्पण की तरह या कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा क्या, उत्तल लेंस की तरह, ठीक है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। मानव नेत्र जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनाता है वह क्या है, वह आ, ये क्या होगा, दृष्टिपटल। कहाँ पे बनाता है, दृष्टिपटल पर मानव नेत्र किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब बनाता है, ठीक। अगला क्वेश्चन है, एक एंगस्ट्रॉम का मान क्या होता है? तो एक एंगस्ट्रॉम का मान होता है दस ten to the power minus ten metre, बहुत ही छोटा कण होता है ये, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है, श्वेत रंग, श्वेत रंग कितने रंगों के मेल से बना होता है? तो सिंपल सी है कि श्वेत रंग सात रंगों से मिलकर बना होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश के किस रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है? तो प्रकाश के कौन सा रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है? तो बैगनी का, ठीक, और सबसे कम लाल का। निकट दृष्टि दोष वाले व्यक्ति के चश्मे में होता है, निकट दृष्टि दोष वाले व्यक्ति के चश्मे में कौन सा लेंस लगा होता है? निकट दृष्टि दोष में अवतल लेंस। मानव नेत्र में उपस्थित लेंस है, तो मानव नेत्र में उपस्थित कौन सा लेंस है? उत्तल लेंस है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
स्पेक्ट्रम में स्पेक्ट्रम में किस रंग की किरण का विचलन झुकाव अधिक होता है? स्पेक्ट्रम में, ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये ऑप्शन है मेरे पास लाल, हरा, पीला, बैंगनी। तो किस रंग की किरण का विचलन झुकाव सबसे अधिक होता है? तो बैंगनी कलर का, ठीक। कौन सा पदार्थ लेंस के लिए उपयुक्त नहीं किया जा सकता है, मतलब प्रयुक्त नहीं किया जा सकता है, इसका यूज नहीं कर सकते हैं। जल का कर सकते हैं, कांच का कर सकते हैं, प्लास्टिक का कर सकते हैं, लेकिन मिट्टी का नहीं कर सकते हैं, इसलिए इसका option number D correct answer होगा। अगला क्वेश्चन है, स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो कांच के सिल्ली का, या अवतल दर्पण का, या उत्तल लेंस का, या ऑप्शन है मेरे पास डी में प्रिज्म का। तो स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए किसका उपयोग करते हैं? प्रिज्म का, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, प्रिज्म से प्रिज्म से प्रकाश की कौन सी घट परिघटना घटती है? तो परावर्तन होता है या अपवर्तन होता है या वर्ण विक्षेपण होता है। वर्ण विक्षेपण होता है, है ना, सेवन कलर में जो बढ़ जाता है प्रिज्म से निकलने के बाद श्वेत प्रकाश, तो क्या होता है? वर्ण विक्षेपण होता है, ठीक है। अब उसके बाद है, चंद्रमा पर खड़े अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा दिखेगा? तो अंतरिक्ष यात्री जैसे ही आ जाएगा, अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा प्रतीत होगा? तो इसमें डायरेक्ट आंसर मारना है काला, है ना। कैसा प्रतीत होता है अंतरिक्ष यात्रियों को आकाश? काला प्रतीत होता है, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन है, किसी कोलाइडी विलयन में, किसी कोलाइडी विलयन में निलंबित कणों से, कोलाइडी विलयन में निलंबित कणों से प्रकाश के प्रकीर्णन कहा जाता है, ठीक है, प्रकाश का प्रकीर्णन कहा जाता है। इसको क्या बोलेंगे? टिंडल प्रभाव। क्या बोलते हैं? टिंडल प्रभाव। चलिए अगला क्वेश्चन है, जो नेत्र निकट, यह जो नेत्र निकट स्थित वस्तु को साफ नहीं देख सकता है उस नेत्र में होता है कौन सा दोष होता है? दूरदृष्टि, यानी निकट स्थित वस्तु को साफ नहीं देख सकता, इसका मतलब निकट दृष्टि दोष होगा, क्योंकि निकट दृष्टि दोष वाले व्यक्ति को निकट का वस्तु को साफ साफ नहीं देख सकता है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये ने, जो नेत्र निकट स्थित वस्तु को साफ नहीं देख सकता है, अच्छा दूर वाला वस्तु को देख सकता है और निकट वाला नहीं देख सकता है, सॉरी, तो इसमें हो जाएगा दूरदृष्टि दोष, ठीक है, दूर वाला स्पष्ट देख सकता है तो होगा दूरदृष्टि दोष। चलिए अब दृश्य प्रकाश में किस रंग का तरंग दैर्ध्य अधिकतम होता है? दृश्य प्रकाश में, तो दृश्य प्रकाश में कौन सा रंग होता है? तरंग दैर्ध्य का सबसे अधिकतम तरंग दैर्ध्य लाल का होता है, ठीक। इंद्रधनुष का बनना किस परिघटना पर आधारित है? यह है आपका प्रकाश का परावर्तन ऑप्शन, प्रकाश का अपवर्तन या प्रकाश का वर्ण विक्षेपण। करेक्ट आंसर होगा प्रकाश का वर्ण विक्षेपण पर आधारित है इंद्रधनुष का बनना। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अभिनेत्र लेंस अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी परिवर्तन किया जा किया जाता है, तो इसका होगा पुतली द्वारा, दृष्टिपतल, पक्षांबी द्वारा या परिता परितारिका द्वारा। अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तन किया जा सकता है ये पक्षांबी द्वारा, ठीक है, पक्षांबी पेशियों द्वारा। चलिए मानव नेत्र में अभिनेत्र अगला है, थर्टी नाइन क्वेश्चन है, थर्टी नाइन नंबर का यह है, मानव नेत्र अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी को समायोजित समायोजित करके विभिन्न दूरियों पर रखी वस्तुओं को फोकसित कर सकता है, ठीक है। मानव नेत्र अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी को समायोजित करके विभिन्न दूरियों पर रखी वस्तुओं को फोकसित कर सकता है। ऐसा हो पाने का कारण है, ऐसा हो पाने का कारण क्या है? तो समंजन क्षमता, ठीक है। नेत्र जो मानव नेत्र है वो अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी को ये समायोजित कर सकता है, मतलब कहीं भी किसी भी एंगल में बना सकता है, कोई भी दूरी पर वस्तु रखा है तो उसको फोकसित कर सकता है। तो ऐसा तभी होगा जब उसका समंजन क्षमता सही रहेगा। इसका कारण है समंजन क्षमता, आँख की समंजन क्षमता, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है दृष्टि दोष, दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति उपचार किस प्रकार के लेंस से हो किया जाता है? दूरदृष्टि दोष है ना, तो दूरदृष्टि में ये अवतल, अभिसारी, अपसारी, देखिए अवतल, अभिसारी और अपसारी, अभिसारी और अपसारी की बात हो रहा है, तो अब उत्तल लेंस होगा इसमें, तो उत्तल लेंस को ही अभिसारी लेंस कहा जाता है, ठीक है। तो दूरदृष्टि दोष वाला व्यक्ति को कौन सा लेंस लगाना चाहिए? अभिसारी लेंस यानी उत्तल लेंस, ठीक। अगला क्वेश्चन है, श्वेत प्रकाश जब एक प्रिज्म से होकर गुजरता है, ठीक, श्वेत प्रकाश जब एक प्रिज्म से होकर गुजरती है तो जो रंग सबसे कम विचलित होगा, जो रंग सबसे कम विचलित होगा वो कौन सा होगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा लाल, ठीक है। पीला नहीं होगा, हरा नहीं होगा, बैंगनी नहीं होगा, सबसे ज़्यादा कौन विचलित होगा? लाल। अब अगला क्वेश्चन है, एक स्वस्थ, एक स्वस्थ मानव, एक स्वस्थ मानव नेत्र के लिए, एक स्वस्थ मानव नेत्र के लिए निकट, निकट तथा दूर बिंदु क्रमशः होते हैं, ठीक है, निकट तथा दूर बिंदु क्रमशः होते हैं। तो निकट का जो बिंदु होता है वो तो 25 सेंटीमीटर होता है, है ना, और दूर का जो होता है वो अनंत होता है, जैसे हम लोग आसमान में देख लेते हैं आराम से, वो अनंत है। और 25 सबसे नज़दीक यानी 25 सेंटीमीटर से नज़दीक की वस्तु को देखना चाहेंगे तो वो धुंधला नजर आएगा। कैसा नजर आएगा? धुंधला नजर आएगा। इसलिए ये निकट, निकट वाला जो बिंदु है वो 25 सेंटीमीटर और दूर वाला जो बिंदु है वो क्या है? अनंत है। चलिए, मानव नेत्र में, मानव नेत्र में उत्तल दर्पण होता है कि उत्तल लेंस होता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा उत्तल लेंस होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, किसी वस्तु का प्रतिबिंब नेत्र के जिस भाग पर बनता है वह है, तो किस पर बनता है? तो रेटिना पर बनता है। हमारा जो नेत्र है उसमें रेटिना के कारण हम किसी वस्तु को देख पाते हैं, यानी कोई भी प्रतिबिंब बनता है वो कहाँ बनता है? रेटिना या दृष्टिपटल पर। चलिए अगला क्वेश्चन है, जरा दूरदर्शिता के निवारण के लिए, जरा दूरदर्शिता के निवारण के लिए किस प्रकार के हम दर्पण का उपयोग करेंगे? द्विफोकसी लेंस या अवतल लेंस या उत्तल या गोलीय बेलनाकार। तो इसका करेक्ट आंसर होगा द्विफोकसी लेंस। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है मेरे पास, अगला क्वेश्चन है, जो नेत्र दूर स्थित वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख सकता है उस नेत्र में होता है। तो देखिए दूर स्थित वस्तु को नहीं देख सकता है और नज़दीक के वस्तु को साफ साफ देख सकता था, निकट दृष्टि दोष होगा, है ना। चलिए ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस दृष्टि दोष में किसी वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना के रेटिना के आगे बनता है? किस दृष्टि दोष में? कहिए कहिए कहिए। अब देखिए किस दृष्टि दोष में किसी वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना के आगे बनता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा निकट दृष्टि दोष में। ठीक है, निकट दृष्टि दोष में किसी वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना के आगे बनता है। फिर है, नेत्र की समंजन क्षमता कम हो जाने से उत्पन्न होती है। नेत्र की समंजन क्षमता कम हो जाने से, कम हो जाने से कौन सा दोष उत्पन्न होती है? निकट या दूर या जरा दृष्टि या वर्धानता। तो करेक्ट आंसर होगा जरा दृष्टि दोष। समंजन क्षमता जब घट जाती है तो इसमें निकट दृष्टि दोष और दूर दृष्टि दोष दोनों दोनों ज्वाइंट होके आता है। ठीक है, दोनों दोष उत्पन्न हो जाता है, जिसके कारण ये द्विफोकसांतर वाला लेंस यूज करते हैं इससे छुटकारा पाने के लिए। ठीक, अगला है, तारों के टिमटिमाते प्रतीत होने का कारण है। तारे जो टिमटिमाते हैं क्यों, ऐसा क्यों होता है? वायुमंडल अपवर्तन के कारण या वायुमंडलीय वर्ण विक्षेपण के कारण या वायुमंडलीय प्रकीर्णन के कारण? तो वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण ऐसा होता है। ठीक है, तारों का टिमटिमाना किससे प्रतीत होता है? वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण। अगला क्वेश्चन है 51 नंबर क्वेश्चन है, एक प्रिज्म द्वारा श्वेत प्रकाश के स्पेक्ट्रम में वर्ण विक्षेपण जिस घटना के कारण होता है वह घटना क्या होता है? विकर्णन, है ना, या परावर्तन अपवर्तन इसमें दिया हुआ, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये अपवर्तन के कारण। क्या होगा? अपवर्तन के कारण। एक प्रिज्म द्वारा श्वेत प्रकाश के स्पेक्ट्रम में वर्ण विक्षेपण जिस घटना से होती है उसको क्या बोलते हैं? अपवर्तन। ठीक, अगला है, जो नेत्र निकट जो नेत्र निकट स्थित वस्तुओं को, निकट स्थित वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख पाता उसे उस नेत्र में होता है, निकट वस्तु नहीं देख पाएगा, निकट की वस्तु को नहीं देख पाता जबकि दूर की वस्तु को देख लेता है, तो इसका मतलब दूर दृष्टि दोष है, है ना। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, अपने, अपने लेंस, अपने लेंस की फोकस दूरी को बदलकर दूर या निकट की वस्तु को साफ-साफ देख सकने की आंख के गुण को क्या कहते हैं? तो लेंस की समंजन क्षमता बोलते हैं। लेंस की फोकस दूरी को बदल के, यानी कि फोकस दूरी को बदल के दूर या निकट, दूर या निकट की वस्तु को साफ-साफ देख सकने की आंख के गुण को हम क्या कहते हैं? नेत्र की समंजन क्षमता। अब है क्वेश्चन नंबर 54 है, श्वेत प्रकाश, श्वेत प्रकाश प्रिज्म से गुजरने के बाद विभिन्न रंगों, श्वेत प्रकाश प्रिज्म से गुजरने के बाद विभिन्न रंगों में विभक्त हो जाता है, ठीक है। इस घटना को क्या कहते हैं? वर्ण विक्षेपण कहते हैं, है ना। इसको क्या बोलेंगे? वर्ण विक्षेपण। चलिए अगला क्वेश्चन है, जरा, जरा दूरदर्शिता से पीड़ित व्यक्ति का उपचार किस प्रकार के लेंस से किया जाता है? तो देखिए यह है जरा दूरदर्शिता से, तो देखिए इसमें है बायफोकल लेंस होगा, क्योंकि ये अपसारी और अवतल और अभिसारी ये तो नहीं होगा, बल्कि क्या होगा? बायफोकल लेंस। दूर जरा दूरदर्शिता रहेगा उस व्यक्ति को कौन सा लेंस लगाना पड़ेगा? ये बायफोकल लेंस लगाना पड़ेगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, श्वेत प्रकाश की किरण जब किसी प्रिज्म से होकर गुजरती है तब जो रंग सबसे अधिक विचलित होता है, जो रंग सबसे अधिक विचलित होगा वो क्या होगा? बैंगनी रंग, ठीक है। इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन है, जब किसी कण पर, जब किसी कण पर पड़कर प्रकाश के एक अंश के विभिन्न दशाओं में, विभिन्न दशाओं में छितराने को क्या कहते हैं? छितराने को क्या कहते हैं? ये प्रकाश का परावर्तन या प्रकाश का वर्ण विक्षेपण या प्रकाश का अपवर्तन या प्रकाश का प्रकीर्णन। तो देखो किसी कण पर जब प्रकाश पड़ती है तो वो क्या होता है? किसी कण पर प्रकाश पड़ने पर ये छितरा जाता है ना, छितरा जाता है। इसको हम क्या बोलते हैं? विभिन्न दशाओं में छितराने क्रिया को क्या बोलते हैं? प्रकाश का प्रकीर्णन। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अगला है, नेत्र लेंस की फोकस दूरी अधिक हो जाने से, नेत्र लेंस की फोकस दूरी अधिक हो जाने से, एफ को बढ़ जाने से कौन सा दृष्टि दोष उत्पन्न होगा? तो देखिए जब निकट दृष्टि ये फोकस दूरी बढ़ हो जा, बढ़ जाएगी तो इसमें निकट होगा, निकट दृष्टि दोष या दूर दृष्टि दोष या जरा दूरदर्शिता होगा। तो करेक्ट ऑप्शन होगा दूर दृष्टि दोष। क्या हो जाएगी? दूर दृष्टि दोष। अब देखिए अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है मेरे पास, कैमरे में जो काम प्रकाश को नियंत्रित करना डाय डायफ्राम करता है, क्या करता है? डायफ्राम। कैमरे में जो काम डायफ्राम करता है, आँख वही काम करती है, आँख वही काम करती है। तो कच्चाव द्रव होगा या जलीय द्रव होगा या पुतली होगा या कॉर्निया, तो इसका करेक्ट आंसर होगा पुतली। जो काम डायफ्राम करता है, जो कैमरा के आगे लगा होता है, वो लेंस को ढक देता है। उसी तरह पुतली हमारा क्या है, आँख को ढक देता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, आँख के किस भाग की सहायता से आँख के अंदर जाने वाले प्रकाश के परिणाम को घटाया या बढ़ाया जा सकता है? ठीक है, ये होगा आँख के किस भाग की सहायता से आँख के अंदर जाने वाले प्रकाश के परिणाम को घटाया या बढ़ाया जा सकता है। तो देखिए, रेटिना ऑप्शन है, लेंस है, सिलियरी पेशियां है, परितारिका। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? परितारिका यानी आइरिस। आइरिस को जैसे आँख के किस भाग से सहायता से आँख के अंदर जाने वाले प्रकाश को घटाया बढ़ा बढ़ाया जा सकता है, तो परितारिका के यानी आइरिस के सहयोग से प्रकाश को घटाया या बढ़ाया जा सकता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन विभिन्न दूरियों पर की वस्तुओं के प्रतिबिंब को फोकस करने के लिए आँख के लेंस की फोकस दूरी परिवर्तित होती है। तो देखिए इसमें होगा पुतली द्वारा या रेटिना द्वारा, सिलियरी पेशियों द्वारा या आइरिस द्वारा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा सिलियरी पेशियों द्वारा। ठीक है, विभिन्न दूरियों पर की वस्तुओं के प्रतिबिंब को फोकस करने के लिए आँख के लेंस की फोकस दूरी सिलियरी पेशियों द्वारा परिवर्तित होती है। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है मेरे पास, निम्न में से किस दृष्टि दोष में नेत्र का क्रिस्टलीय लेंस धुंधला या अपारदर्शी हो जाता है? किस दृष्टि दोष में, ठीक, किस दृष्टि दोष में नेत्र का क्रिस्टलीय लेंस धुंधला या अपारदर्शी हो जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा मोतियाबिंद। ठीक है, मोतियाबिंद में नेत्र का क्रिस्टलीय लेंस जो होता है ना वो धुंधला, इसको ऑपरेशन से सही किया जा सकता है। ठीक, उसके बाद है यदि यदि किसी वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना के पीछे बनता है, रेटिना के पीछे बनता है, वह व्यक्ति किस दृष्टि दोष से पीड़ित है? तो देखिए इसमें होगा रेटिना के पीछे बनता है तो वह दृष्टि किस दृष्टि दोष से पीड़ित है? तो दूर दृष्टि दोष से। ठीक, रेटिना के आगे बनेगा तो निकट दृष्टि दोष और रेटिना के पीछे बनेगा तो दूर दृष्टि दोष। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला, दूरदृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति कहाँ तक साफ साफ देख सकता है? कहाँ तक साफ साफ देख सकता है? तो दूर की वस्तु को तो पूरा साफ साफ देख ही सकता है, क्योंकि देखिए निकट की वस्तु को दूरदृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति कहाँ तक साफ साफ देख सकता है? तो दूरदृष्टि दोष, दूरदृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति कहाँ तक साफ साफ देख सकता है? निकट स्थित वस्तुओं को या दूर स्थित वस्तुओं को, या निकट और दूर स्थित सभी वस्तुओं को, या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसमें होगा दूरदृष्टि दोष से पीड़ित है तो दूर की वस्तुओं को, तो इसका करेक्ट आंसर होगा दूर स्थित वस्तुओं को। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। आकाश का रंग नीला प्रतीत होता है, ठीक है, आकाश का रंग नीला प्रतीत होता है, क्यों? तो इसका करेक्ट आंसर हो ऑप्शन दिया हुआ प्रकाश के परावर्तन के कारण, प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण, प्रकाश के अपवर्तन के कारण। तो करेक्ट आंसर होगा प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। चलिए, नेत्र में किसी वस्तु का बना प्रतिबिंब होता है। नेत्र में किसी वस्तु का प्रतिबिंब बना प्रतिबिंब होता है। काल्पनिक सीधा था छोटा, काल्पनिक उल्टा था बड़ा, या काल्प वास्तविक उल्टा था छोटा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा वास्तविक उल्टा तथा छोटा प्रतिबिंब। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, प्रकाश किरणों का विचलन संभव है। प्रकाश किरणों का विचलन संभव है एक आयताकार स्लैब द्वारा या एक प्रिज्म द्वारा, परंतु एक आयताकार स्लैब द्वारा नहीं, एक आयताकार स्लैब या प्रिज्म दोनों द्वारा, या ना तो प्रिज्म द्वारा ना तो आयताकार स्लैब द्वारा। तो प्रकाश किरणों का विचलन संभव आ, है एक प्रिज्म द्वारा, ठीक है, लेकिन एक आयताकार स्लैब द्वारा नहीं होगा, ठीक, आयताकार स्लैब में विचलन नहीं हो पाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, ये अगला क्वेश्चन है, प्रिज्म से गुजरने पर सूर्य के प्रकाश की किरणें विभिन्न रंगों में बढ़ जाती है, विभिन्न रंगों में बढ़ जाती है, क्योंकि क्योंकि प्रिज्म की दो सतहों पर किरणों का अपवर्तन होता है, या प्रिज्म की दो सतहों पर किरणों का विचलन होता है, या विभिन्न वर्णों की किरणों का विचलन भिन्न भिन्न होता है। हाँ, विभिन्न वर्णों का जो विचलन होता है वो क्या होता है, भिन्न भिन्न होता है, इसलिए इसका ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, प्रिज्म से निकलने के बाद, प्रिज्म से निकलने के बाद श्वेत किरणें क्यों सात रंगों में विभक्त हो जाती है? तो देखिए, सूर्य का श्वेत प्रकाश सात वर्णों का मिश्रण होता है, नहीं। प्रिज्म के कारण प्रकाश रंगीन हो जाता है, ये भी नहीं।
इसका कोई कारण नहीं है, ये भी गलत है, इसलिए उपर्युक्त सभी गलत है, उपर्युक्त सभी गलत है। चलिए अगला क्वेश्चन है और अंतिम क्वेश्चन है फ्रेंड। तो इसमें दिया हुआ है कि सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य लाल दिखाई पड़ता है। सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य लाल दिखाई पड़ता है क्योंकि वायुमंडल के कारण लाल रंग को बहुत अधिक प्रकीर्णित कर देता है, नहीं। नारंगी को बहुत अधिक प्रकीर्णित करता है, नहीं। नीले को बहुत अधिक प्रकीर्णित करता है, हाँ, ये करेक्ट आंसर होगा। ब्लू को ये ज़्यादा प्रकीर्णित कर देता है, ठीक है। तो thanks for thanks for watching.